नवसृजित ग्राम पंचायत आलवाड़ा के ग्राम पंचायत भवन का सांसद देवजी पटेल व जालोर विधायक जोगेश्वर गर्ग ने किया शिलान्यास। 35लाख रुपए की लागत से होगा नवीन भवन का निर्माण। सायला पंचायत समिति क्षेत्र की नवसृजित ग्राम पंचायत आलवाड़ा के नवीन भवन का रविवार को शुभ मुहूर्त में अतिथियों ने भूमि पूजन कर समारोहपूर्वक शिलान्यास किया। समारोह का आयोजन रविवार को सांसद देवजी पटेल के मुख्य आतिथ्य व सरपंच भीखी देवी की अध्यक्षता में हुआ। बतौर विशिष्ट अतिथि के नाते जालोर विधायक जोगेश्वर गर्ग, सायला प्रधान ढोमी देवी, उप जिला प्रमुख प्रतिनिधि भारताराम चौधरी, जिला परिषद सदस्य रामाराम चौधरी, पूर्व जिला परिषद सदस्य मंगल सिंह सिराणा, पंचायत समिति सदस्य सरोज चौधरी, भाजपा मंडल अध्यक्ष केवदाराम चौधरी, जीवाणा सरपंच उत्तम सिंह व तालियाना सरपंच हस्तीमल मेघवाल के विशिष्ट आतिथ्य में हुआ। कार्यक्रम में अतिथियों ने वैदिक मंत्रोच्चार के साथ भूमि पूजन कर नींव का शिलान्यास किया। आगंतुक अतिथियों का ग्रामीणों की ओर से स्वागत कार्यक्रम रखा गया था, लेकिन सांसद ने जालोर में बिजली से बस हादसे में मृतकों की संवेदना प्रकट करते हुए स्वागत सम्मान कार्यक्रम ग्रामीणों से अनुरोध कर नहीं करने का आग्रह कर स्वागत कार्यक्रम नहीं रखा। वहीं कार्यक्रम को संबोधित करते हुए सांसद पटेल ने ग्रामीणों को केंद्र सरकार की योजनाओं की जानकारी दी। इस दौरान सांसद देवजी पटेल ने कहा कि केंद्र और राज्य सरकार ग्रामीणों के विकास के लिए कटिबद्ध हैं, लेकिन जन कल्याणकारी योजनाओं में जनता को भी जागरूक होकर जन भागीदारी बढ़ानी होगी। उन्होंने कहा कि विकास भारतीय जनता पार्टी की पहली प्राथमिकता है। इस दौरान विधायक जोगेश्वर गर्ग ने कहा कि नवीन भवन निर्माण से ग्रामीणों को काफी सुविधा मिलेगी, साथ ही रिकॉर्ड आदि भी एक जगह उपलब्ध रहेगा। वहीं जिला परिषद सदस्य रामाराम चौधरी ने सरकार की योजनाओं के बारे में जानकारी दी। भाजपा नेता मंगल सिंह सिराणा व केवदाराम ने भी कार्यक्रम को संबोधित किया। कार्यक्रम का मंच संचालन अरविंद पारंगी ने किया। इस दौरान दुर्जन सिंह दुधवा, झुंझार सिंह, रामाराम चौधरी, हेमाराम, सुराणा पंचायत समिति सदस्य प्रतिनिधि अजाराम राजपुरोहित, सुजाराम बैरट, उप सरपंच कमला देवी, सरपंच प्रतिनिधि श्यामलाराम, जयमाराम, मानाराम मेघवाल सहित ग्रामीण मौजूद रहे। अंत में सरपंच प्रतिनिधि श्यामलाराम ने सभी का आभार एवं धन्यवाद ज्ञापित किया।